हरियाणा के महेंद्रगढ़ में परचून की दुकान चलाने वाले एक पूर्व फौजी पर गुरुवार को फायरिंग की गई। उसकी दुकान पर बोलेरो गाड़ी से एक व्यक्ति आया था, जिसने आते ही गोली चला दी। इससे युवक घायल हो गया। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और कार्रवाई शुरू की। लोगों से पूछताछ की गई, साथ ही घायल दुकानदार को अस्पताल भेजा गया। घायल युवक का नाम सनोज यादव है। वह भोजावास गांव का रहने वाला है। फिलहाल उसकी जान खतरे से बाहर है। अपने बयान में घायल सनोज ने पुलिस को बताया है कि वह दोपहर करीब तीन दुकान पर बैठा था। उसकी दुकान गांव में बस स्टैंड पर है। इसी दौरान एक बोलेरो गाड़ी आकर उसकी दुकान के सामने रुकी। उसमें पांच से सात युवक सवार थे, लेकिन उतरा केवल एक ही। सनोज का कहना है कि उस अज्ञात युवक ने गाड़ी से उतरते ही पिस्टल निकाली और उसने सिर की ओर पॉइंट कर फायर किया। सनोज ने कहा कि वह पिस्टल देखते ही नीचे झुक गया था, जिससे गोली उसकी बाजू में लगी। साथ ही उसने दुकान पर रखा स्टूल आरोपी की ओर फेंक कर मारा। इससे आरोपी फौरन गाड़ी में बैठा और फरार हो गया। गोली की आवाज सुनकर मौके पर काफी लोग जमा हो गए थे। सनोज ने बताया कि लोगों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस टीम के साथ डीएसपी दिनेश कुमार मौके पर पहुंचे थे। उन्होंने जांच कर साक्ष्य जमा किए और लोगों से आरोपी के बारे में पूछताछ भी की। इसके साथ ही घायल सनोज को कनीना के अस्पताल में भेजा। वहां प्राथमिक उपचार के बाद घायल को हायर सेंटर रेफर किया। घायल सनोज का कहना है कि वह आरोपी को जानता नहीं है। साथ ही उसने बताया कि साल 2023 में भी उस पर जानलेवा हमला हुआ था। तब मामला पैसे के लेन देन का था।